जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज की वीडियो हम पर्यावरण से संबंधित क्वेश्चन आंसर पढ़ने जा रहे हैं, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो चलिए, आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब तो कर ही लिया होगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसकी जानकारी आपके यहाँ पहुँच जाएगी। और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो चलिए, आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण शब्द किस भाषा के शब्द से बना है? तो कौन सी भाषा के शब्द से बना है पर्यावरण शब्द? तो इसका आंसर है फ्रेंच। कौन सी भाषा? तो इसका आंसर है फ्रेंच। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण का घटक है? तो इसका आंसर है उपयुक्त सभी, भूमि, जल एवं वायु, जैविक प्राणी, उपयुक्त सभी। तो इसका आंसर है उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक पर्यावरण का अंग है? तो आपको जल्दी से बताना है क्या होगा इसका आंसर, कि निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक पर्यावरण का अंग है? स्थलमंडल, वायुमंडल, जलमंडल या उपरोक्त सभी। तो क्या है इसका आंसर? तो इसका आंसर है उपरोक्त सभी। तो चलिए अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य सही है? तो जल्दी से बताइए, इनमें से कौन सा तत्व सही है पर्यावरण के संबंध में? पर्यावरण अजैव तत्वों का समूह है, पर्यावरण जैव तत्वों का समूह है, पर्यावरण अजैव तथा जैव तत्वों का समूह है या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर है पर्यावरण जैव तथा अजैव तत्वों का समूह है। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण में निम्नलिखित में से कौन से तत्व शामिल हैं? तो जल्दी से बताइए कौन से तत्व शामिल हैं पर्यावरण में निम्नलिखित रूप से। तो इसका आंसर है, क्या होगा इसका आंसर? भौतिक तत्व, जैविक तत्व, सांस्कृतिक तत्व या उपरोक्त तत्व। तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी, यह सभी तत्व शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण पर अधिकार है। तो किसका अधिकार है पर्यावरण पर? जल्दी से बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मानव का, वनस्पति का, जंतुओं का तथा समस्त जीवों का। क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर है समस्त जीवों का। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण की अध्ययन की प्रकृति है। तो कैसी है पर्यावरण की अध्ययन की प्रकृति? तो इसका आंसर होगा बहुआयामी। कैसी है? बहुआयामी। अगला क्वेश्चन है, समस्त जीवधारियों एवं उनके संपूर्ण वातावरण के संबंध का अध्ययन ही पर्यावरण है, यह विचार किसका है? तो यह विचार किसका है? तो इसका आंसर है टेलर। यह टेलर का विचार है। कैसा? समस्त जीवधारियों एवं उनके संपूर्ण वातावरण के संबंधों का अध्ययन ही पर्यावरण है। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरण को कितने मुख्य समूह में बांटा गया है? तो जल्दी से बताइए कितने मुख्य समूह में बांटा गया है? तो इसका आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। तो क्या है ऊर्जा का मुख्य स्रोत पृथ्वी पर? जल्दी से बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सूर्य, चंद्रमा, सितारे या उपयुक्त सभी? तो इसका आंसर है सूर्य। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वायु प्रदूषण का प्राकृतिक कारण कौन सा गैस है? जल्दी से बताइए कौन सा है प्राकृतिक कारण। निम्नलिखित में से वायु प्रदूषण का प्राकृतिक कारण कौन सा है? जल्दी से बताइए। ज्वालामुखी उद्गार, भारी वर्षा, तेज धूप या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ज्वालामुखी उद्गार। अगला क्वेश्चन है, शहरों में जल प्रदूषण का मुख्य स्रोत है। तो क्या है शहरों में जल प्रदूषण का मुख्य स्रोत? परिवहन, खनिज अपशिष्ट, औद्योगिक बहिस्राव या कृषि अपशिष्ट। जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर है औद्योगिक बहिस्राव। अगला क्वेश्चन है, उर्वरकों के रसायन जल में पहुँचने से क्या होता है? सैलाबों में वृद्धि होती है, जल स्तर में वृद्धि हो जाती है, सैलाब में कमी हो जाती है, जल स्तर निम्न हो जाता है। तो क्या होता है? तो इसका आंसर है सैलाबों में वृद्धि हो जाती है उर्वरकों की रासायनिक जल में पहुँचने से। अगला क्वेश्चन है, अनिद्रा से ग्रस्त रोगियों की संख्या में वृद्धि का कारण है। तो क्या है वृद्धि का कारण अनिद्रा से ग्रस्त रोगियों की संख्या में? तो जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। जल प्रदूषण, तापीय प्रदूषण, वायु प्रदूषण या शोर प्रदूषण? तो इसका आंसर होगा शोर प्रदूषण। अगला क्वेश्चन है, चेरनोबिल दुर्घटना में व्यापक जनहानि का कारण था। तो जो चेरनोबिल दुर्घटना में व्यापक जनहानि का कारण था वह था रेडियोधर्मी प्रदूषण। क्या था? रेडियोधर्मी प्रदूषण। अगला क्वेश्चन है, ठोस अपशिष्टों से सर्वाधिक प्रदूषित होती है। तो क्या होती है ठोस अपशिष्टों से सबसे अधिक प्रदूषित? भूमि, वायु, झील, ध्वनि। जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर है भूमि। भूमि होती है शुष्क अपशिष्टों से सर्वाधिक प्रदूषित। अगला क्वेश्चन है, चक्रवात से सबसे अधिक विनाश किस क्षेत्र में होता है? तो जो चक्रवात से सबसे अधिक विनाश होता है वह कौन सा क्षेत्र है? तो इसका आंसर होगा तटीय क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, प्रदूषित जल के प्रयोग से होने वाला मुख्य रोग है। तो जो प्रदूषित जल होता है उसके प्रयोग से होने वाला मुख्य रोग है वह है आंत्रशोथ। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बाढ़ का कारण नहीं है? तो इसका आंसर होगा बाढ़ का कारण नहीं है, तो इसका आंसर होगा पौधारोपण। आपदा प्रबंध हेतु अपनाई जाने वाली कार्यविधि में शामिल है। तो क्या है शामिल, जल्दी से बताइए। आपदाग्रस्त लोगों का आपदा प्रभावित क्षेत्र से सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाना, आपदाग्रस्त क्षेत्रों में राहत सामग्री तथा सहायता पहुंचाना, आपदाग्रस्त जनमानस का पुनर्वासन या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है, संधृत विकास एक है तो क्या है? तो इसका आंसर होगा अप्रभावी प्रक्रिया है। अगला क्वेश्चन है, पुनर्वास का कारण नहीं है। तो क्या है, जल्दी से बताइए। पुनर्वास का कारण नहीं है खनिजों का दोहन, पर्यटन, प्राकृतिक प्रकोप या बहुउद्देशीय परियोजना। तो इसका आंसर होगा पर्यटन। अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत में सबसे बड़ा छिद्र पाया जाता है कहाँ पर? जल्दी से बताइए। ओजोन परत में सबसे बड़ा छिद्र पाया जाता है कहाँ पर? भारत में, हिमालय में, अंटार्कटिका में या अमेरिका में? तो इसका आंसर होगा अंटार्कटिका में। अगला क्वेश्चन है, नाभिकीय दुर्घटना का उदाहरण है। तो जल्दी से बताइए कौन सा है नाभिकीय दुर्घटना का उदाहरण? टिहरी परियोजना, भोपाल गैस कांड, चेरनोबिल दुर्घटना या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर होगा चेरनोबिल दुर्घटना। अगला क्वेश्चन है, शोर को मापने की इकाई तो कौन सी है, जल्दी से बताइए। शोर को मापने की इकाई है तो इसका आंसर होगा डेसीबल शोर को मापने की इकाई है। अगला क्वेश्चन है, चेरनोबिल विस्फोट की घटना कहाँ हुई? तो जो चेरनोबिल विस्फोट की घटना हुई थी यह कहाँ पर हुई थी? तो इसका आंसर है रूस में। अगला क्वेश्चन है, एक कीटनाशक दवाई के किस घटक के कारण भोपाल गैस दुर्घटना में सैकड़ों लोग मारे गए? तो इसका आंसर है मिथाइल आइसोसाइनेट। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जनसंख्या समस्या नहीं है? जल्दी से बताइए कौन सी जनसंख्या समस्या नहीं है? सीमित भूखंड, नगरीकरण, स्थानांतरण पर रोक, जनसंख्या वृद्धि। तो इसका आंसर होगा नगरीकरण। अगला क्वेश्चन है, हरित गृह प्रभाव का दुष्प्रभाव नहीं है। तो जल्दी से बताइए, हरित गृह प्रभाव का दुष्प्रभाव नहीं है। तो इसका आंसर होगा खाद्यान्न उत्पादन में वृद्धि। हरित गृह प्रभाव का दुष्प्रभाव नहीं है। अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत में क्षय का कारण नहीं है। तो कौन सा नहीं है? ओजोन परत में क्षय का कारण नहीं है। यांत्रिक यानों का जल ईंधन, नाभिकीय विस्फोट वाला धुआं, मोटर कारों से निकलने वाला धुआं, कीटनाशक रसायन। जल्दी से कमेंट में आपको आंसर लिखना है। क्या है इसका आंसर? तो इसका आंसर है कीटनाशक रसायन। अगला क्वेश्चन है, कौन सी गैस ओजोन परत के लिए घातक है? जल्दी से बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सी गैस ओजोन परत के लिए घातक है? Chlorine, neon, carbon dioxide, freon. तो इसका आंसर है फ्रियॉन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण नहीं है? जल्दी से बताइए, प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण नहीं है। जल, ऊर्जा, भूमि, इमारतें। कमेंट में आंसर बताना है, क्या होगा इसका आंसर? तो इसका आंसर है इमारतें। इमारतें प्राकृतिक संसाधन का उदाहरण नहीं हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन अनवीनीकरण करणीय है? जल्दी से बताइए कौन सा संसाधन है अनवीनीकरण। तो इसका आंसर होगा पेट्रोल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन अक्षय संसाधन नहीं है? जल्दी से बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षय संसाधन नहीं है? कमेंट में आंसर बताइए, क्या होगा इसका आंसर? सूर्यताप या वायु? तो इसका आंसर होगा सूर्य ताप।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत भूमिगत जल स्रोत है? तो जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर होगा नलकूप। जो नलकूप है वह भूमिगत जल स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, कावेरी जल विवाद किन किन राज्यों के बीच है? तो जो कावेरी जल विवाद है यह किन किन राज्यों के बीच है? तो इसका आंसर होगा तमिलनाडु, कर्नाटक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ खनिज नहीं है? जल्दी से बताइए कौन सा पदार्थ खनिज नहीं है? सोना, तांबा, लोहा या रबर? तो इसका आंसर है रबर। अगला क्वेश्चन है, औद्योगिक प्रगति का मुख्य आधार निम्नलिखित में से कौन सा खनिज है? तो कौन सा खनिज है? तांबा, एल्यूमिनियम, सोना या कोयला। औद्योगिक प्रगति का मुख्य आधार निम्नलिखित में से कौन सा खनिज है? तो इसका आंसर होगा कोयला। अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण से तात्पर्य है। तो क्या तात्पर्य है प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण से? तो इसका आंसर बताइए कमेंट में, क्या होगा इसका आंसर? संसाधनों का उपयोग कंजूसी से किया जाना चाहिए, संसाधनों का आवश्यकता अनुसार दोहन करना, संसाधनों का उपयोग ही ना किया जाए, संसाधन का सार्थक एवं नियोजित ढंग से उपयोग करना। तो इसका आंसर होगा संसाधनों का सार्थक एवं नियोजित ढंग से उपयोग करना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज ईंधन का उदाहरण नहीं है? तो ईंधन का उदाहरण कौन सा खनिज नहीं है? तो इसका आंसर होगा यूरेनियम। क्या है? यूरेनियम। तो अगला क्वेश्चन है, विश्व में खाद्य समस्या का मूल कारण है। तो क्या है खाद्य समस्या का मूल कारण विश्व में? जल्दी से कमेंट में आंसर बताना है, क्या होगा इसका आंसर? विश्व में खाद्य समस्या का मूल कारण, तो इसका आंसर है जनसंख्या वृद्धि। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा संकट का समाधान है। तो क्या है ऊर्जा संकट का समाधान? कोयले की खोज, पेट्रोलियम की खोज, वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत, बिजली की कटौती। तो इसका आंसर है वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत। अगला क्वेश्चन है, पर्वतीय क्षेत्रों में वन विनाश से कौन सा प्रकोप बढ़ा है? तो कौन सा प्रकोप बढ़ा है पर्वतीय क्षेत्रों में वन विनाश से? तो इसका आंसर होगा भूस्खलन। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडल नामक संस्थान स्थित है। Most important question.
केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडल नामक संस्थान स्थित है तो कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर होगा नई दिल्ली में। कहाँ पर? नई दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण अधिनियम उन्नीस सौ इक्यासी में कितनी धाराएँ हैं? तो कितनी धाराएँ हैं जल्दी से बताइए। तो इसका आंसर होगा चौवन। कितनी है? चौवन धाराएँ हैं। अगला क्वेश्चन है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको कमेंट में आंसर बताना है, क्या होगा इसका आंसर? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ? तो इसका आंसर है सन उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, भारत भूमंडलीय तापन का मुख्य कारण है। तो क्या है भूमंडलीय तापन का मुख्य कारण? तो इसका आंसर है ग्रीन हाउस गैसें। यह भूमंडलीय तापन का क्या है? मुख्य कारण है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिभूमि बनने का मुख्य कारण है। तो क्या है प्रतिभूमि बनने का मुख्य कारण? तो इसका आंसर होगा भूमि या मृदा अपरदन। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में पर्यावरण समस्याओं का मूल आधार है। तो क्या है समस्याओं का आधार, मूल आधार? कानूनों का उल्लंघन, पर्यावरण नैतिकता का आधार, संगठित विकास का होना, ऊर्जा स्रोतों की कमी। तो इसका आंसर होगा पर्यावरण नैतिकता का आधार। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन अधिनियम पारित हुआ। तो कब पारित हुआ था भारतीय वन अधिनियम? तो इसका आंसर होगा सन उन्नीस सौ बहत्तर में। अगला क्वेश्चन है, वानस्पतिक लक्षणों में परिवर्तन होता है किससे होता है? कारखानों के धुएं से, नाभिकीय विस्फोट से, मृदा प्रदूषण से, वर्षा जल से। तो इसका आंसर है मृदा प्रदूषण से। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन का संक्षिप्ताक्षर है। तो क्या है जल्दी से बताइए। राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन का संक्षिप्ताक्षर है। तो इसका आंसर है नाको। अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस होता है, कब होता है विश्व पर्यावरण दिवस? तो इसका आंसर होगा पाँच जून को मनाया जाता है। क्या? विश्व पर्यावरण दिवस। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से बताइए क्या है इसका आंसर? अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा दस दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, यदि पृथ्वी के सभी पौधे मर जाएं तो क्या होगा? जल्दी से बताइए क्या होगा? केवल कीड़े मरेंगे, केवल शाकाहारी जंतु रहेंगे, अंततः सभी जंतु मर जाएंगे, जंतुओं का कुछ नहीं होगा। तो इसका आंसर होगा अंततः सभी जंतु मर जाएंगे यदि पृथ्वी के सभी पेड़े पौधे पेड़ पौधे मर जाएं तो।
अगला क्वेश्चन है, प्राकृतिक आपदाएं निम्न में से कौन सी नहीं हैं? जल्दी से बताइए, प्राकृतिक आपदाएं कौन सी नहीं है? सूखा, बाढ़, कृषि, भूकंप। तो इसका आंसर होगा कृषि। अगला क्वेश्चन है, भूकंप तरंगों का मापन निम्नलिखित में से किस यंत्र द्वारा किया जाता है? तो इसका आंसर होगा सीस्मोग्राफ। सीस्मोग्राफ के द्वारा किया जाता है भूकंप तरंगों का मापन। अगला क्वेश्चन है, मरुस्थलीकरण का कारण है। तो क्या है मरुस्थलीकरण का कारण? तो इसका आंसर होगा वनोन्मूलन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस प्रदूषण द्वारा सर्वाधिक बीमारियां होती हैं? जल्दी से बताइए वह कौन सा प्रदूषण है जिसके द्वारा सबसे अधिक बीमारियां होती हैं? वायु प्रदूषण, भूमि प्रदूषण, जल प्रदूषण या ध्वनि प्रदूषण? तो इसका आंसर होगा जल प्रदूषण। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति में खनिज चक्र कहलाता है। तो क्या कहलाता है प्रकृति में खनिज चक्र? रासायनिक चक्र, जैव चक्र, जैव भू रासायनिक चक्र या कोई भी नहीं? तो इसका आंसर होगा जैव भू रासायनिक चक्र। अगला क्वेश्चन नहीं है, अब तो इतने ही क्वेश्चन है। तो चलिए, आपने हमारे वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा और वीडियो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही होगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा आपको। हम निरंतर ही ऐसे वीडियो अपलोड करते रहेंगे। आप बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद।